Hi everyone, welcome back to a new video. और ये वीडियो है आप लोगों के लिए टर्की जॉब वैकेंसीज के बारे में। तो यहाँ पर एक चीज़ क्लियर करता हूँ मैं, ये है स्टडी टू वर्क, ठीक है। और स्टडी टू वर्क तो है, स्टडी वीज़ा पे आप जाओगे, लेकिन आपको करना वहाँ पे काम ही है, यानी कि ये एक तरह से एक तरीका है टर्की में एंटर करने का जिसके थ्रू आप वहाँ पर काम करोगे। और ये जो काम है ये फास्ट प्रोसेस रहेगा आपका, 45 डेज़ में आपका ये जो काम है हो जाएगा, ठीक है। इसमें जो आपको सैलरी मिल रही है वो है बाईस हज़ार टर्किश लीरा से लेकर चौबीस हज़ार टर्किश लीरा, ठीक है। इसमें आपको एकोमोडेशन, ये और ये काम जो है ये होगा फैक्ट्रीज़ में, फैक्ट्री वर्कर के लिए, ठीक है। अब इसमें जो आपको प्रोवाइड किया जा रहा है कंपनी की तरफ से एकोमोडेशन एंड फूड, ये कंपनी खुद प्रोवाइड करेगी आपको। एजुकेशन की बात कर लेते हैं तो एज इस एजुकेशन इसमें टेंथ और ट्वेल्थ चाहिए, ठीक है। टेंथ से ऊपर और ट्वेल्थ से ऊपर अगर कोई करना चाहता है तो अच्छी बात है, पर टेंथ ट्वेल्थ वाले अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एज लिमिट इसमें ट्वेंटी सेवन रहेगी, ठीक है। इस बात का आप ध्यान रखना, क्योंकि ये स्टडी टू वर्क है, स्टडी के हिसाब से आपको वहाँ पर भेजा जाएगा, फिर आप जॉब कर सकते हो। तो यहाँ पर एज का बार है, ध्यान से सुन लेना, ठीक है। जो भी अप्लाई करना चाहता है, सत्ताईस साल तक के लोग ही इसमें अप्लाई कर पाएंगे। ई सी एन आर पासपोर्ट चाहिए, ठीक है, यानी कि इमिग्रेशन चेक not required वाला पासपोर्ट अगर आपके पास है तो ही आप इसमें अप्लाई कर पाओगे। और इनकी जो जॉब रहेगी वो रहेगी फैक्ट्रीज में, ठीक है। फैक्ट्री की जॉब रहने वाली है आपकी इस अपॉर्चुनिटी में। अब आपको अप्लाई कैसे करना है, एक तो सबसे पहले जब भी आप मैसेज करते हो तो सबसे पहले आपको इंट्रो देना होता है। कहीं पर भी आप खुद को इंट्रोड्यूस कर रहे हो या किसी के पास आप मैसेज कर रहे हो, ठीक है, इनफॉर्मल तरीका है, व्हाट्सएप पे आप मैसेज कर रहे हो, लेकिन एक तरीका, एक फॉर्मेट है जिसके हिसाब से आपको जो है मैसेज करना है। वो ये है कि आपको अपना नाम लिखना है, जिस जगह से आप हो वो लिखना है, उसके साथ साथ आपको किस कंट्री में अप्लाई करना है वो लिखना है, और किस पोस्ट में आप जाना चाहते हो वो आपको जो है मेंशन करना रहेगा, ठीक है। उसके अलावा जो मेरे कुछ अदर सोशल हैंडल्स हैं, जैसे कि अगर आपको टाइम पे वीडियोस नहीं मिल रही हैं तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, जो मेरा व्हाट्सएप चैनल है उसको ज्वाइन कर सकते हो, मेरा टेलीग्राम चैनल है उसको ज्वाइन कर सकते हो। सारे लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाते हैं। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी आप यहीं से कर सकते हो और सारी नोटिफिकेशन यहीं से ऑन कर सकते हो, ऑल नोटिफिकेशन, ठीक है। तो आपको वीडियोस टाइम पे मिलेंगी। अब इसमें एक इन्फॉर्मेशन देनी ये है कि जो अभी मैंने वीडियो डाली थी रसिया जॉब वैकेंसी की, ठीक है, तो उसमें जो वर्क परमिट था वो भर चुका है, उसमें कुछ ही स्लॉट्स थे बचे हुए, वो जल्दी से फिल हो गए क्योंकि बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी थी, कम कॉस्ट में थी। आप लोगों ने जिन्होंने फ़ायदा उठाया अच्छी बात, जिन्होंने नहीं उठाया वो वेट करो नेक्स्ट टाइम के लिए। बाकी रसिया में ही अगर आप विजिट वीज़ा पे जाकर काम करना चाहते हो, जो कि करते भी हैं लोग और कहीं जाते भी हैं, और वो थोड़ा काफ़ी कम कॉस्ट में होता है as compare to work permit, तो अगर आप उसमें जाना चाहते हो तो उसमें भी जा सकते हो, ठीक है। तो ये रही वीडियो आप लोगों के लिए। अगर आपको अप्लाई करना है तो आपने सबसे पहले तो आपको देखो इसमें सर्विस चार्ज पूछना होगा, ठीक है। सर्विस चार्ज पूछने के बाद, सर्विस चार्ज जो कि आप मुझसे पूछोगे मैं आपको बता दूंगा। उसके अलावा आपको अपने डॉक्यूमेंट्स जो है इसमें प्रिपेयर करके रखने होंगे, ठीक है। तो वो मैं आपको बता देता हूँ। एक तो आपका पासपोर्ट पासपोर्ट स्कैन होना चाहिए, both front and back side, white background के साथ आपकी फ़ोटो। उसके अलावा आपका इसमें बैंक स्टेटमेंट भी लगेगी, ये बात का ध्यान रखना, ठीक है। बैंक स्टेटमेंट और बाकी के डॉक्यूमेंट्स, एजुकेशन के सर्टिफिकेट, आपके अगर एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट था वो भी आपको मेंशन करना होगा, और सीवी वगैरह आपको भेजने हैं, और वो भी सारे के सारे एक पीडीएफ में, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.